अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुवैत से कुछ लेटेस्ट अपडेट आया है कुवैत को लेकर के, सभी प्रवासी को लेकर के। चलिए दोस्तों देख लेते हैं। यहाँ पे कंपनी, जितने भी कंपनी बंद है उनको लेकर के अपडेट है। उससे पहले दोस्तों आपको बता दें कि कुवैत से कोविड 19 का रिपोर्ट को लेकर के बहुत ही अच्छा अपडेट है। दोस्तों कुवैत के अंदर आपको बता दें कि कोविड 19 डिपेंड करता है, अगर कोरोना वायरस का केस कम नहीं होता तो अभी सभी कुछ जैसे कि प्रपोजल को रखा गया है वो सब कुछ ही सभी प्रवासी के लिए नहीं होता। जो लेटेस्ट अपडेट है आठ सौ छियासठ नया केस का मामला आया है, जो कि काफ़ी कम हो गया है ना के बराबर। उनके साथ यहाँ पे एक डेथ है और साथ ही में 1805 रिकवरी भी हुआ है। तो दोस्तों बहुत ही अच्छा गुड अपडेट है कुवैत से कोविड नाइन्टीन को लेकर के। उसके बाद दोस्तों बात कर लेते हैं जो नेक्स्ट अपडेट है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, everything is back to normal, ministry of health cancel exemption flexible work hours. दोस्तों यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के द्वारा बताया गया है कि 13 मार्च संडे से सभी को जितने भी कुवैत के अंदर काम काज है वो नॉर्मल नॉर्मल पोजीशन में आ जाएगा। बता दें कि कुवैत के अंदर कोविड 19 के कारण जितने भी कंपनी है, ऑफिस है, सभी के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगा हुआ था। किसी का चार घंटे का ड्यूटी कर दिया गया था, कहीं पे छः घंटे का, यानी कि full day full work day नहीं था। जितने भी ऑफिशियल सिविल आईडी ऑफिस है या फिर वीज़ा ऑफिस है वो सभी कुछ पार्टियल तरीके से काम करता था। लेकिन दोस्तों यहाँ पे बहुत ही गुड अपडेट है कि 13 मार्च से सभी ऑफिशियल जितने भी वर्किंग सिस्टम है वो फुल टाइम काम करेगा। इससे यह होगा कि जितने भी लोग वीज़ा का वेट कर रहे हैं या फिर सिविल आईडी ऑफिशियल जो भी वर्क है उन सभी को ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि काम किया जाएगा, जिससे कि सभी जो भी पेंडिंग ऑफिशियल वर्क है वो सभी कुछ जल्द हो पाएगा। और दोस्तों साथ ही बता दें कि कुवैत के अंदर जितने भी कंपनी है, चाहे वो कंस्ट्रक्शन कंपनी है जहां पे पूरे वर्कर काम करते हैं, उनको लेकर के भी अच्छी अपडेट है कि उन सभी को यानी कि वीज़ास वगैरह को जल्द शुरू किया जाएगा। कुवैत के अंदर अभी छुट्टियां चल रही है, है नेशनल डे का ये छुट्टी ख़त्म होने के बाद जैसे कि तेरह मार्च का बताया गया है। तो दोस्तों उम्मीद किया जाता है कि तेरह मार्च को कुछ अच्छा ही गुड अपडेट देखने को मिलेगा। कुवैत के अंदर दोस्तों छुट्टियों के दौरान सिक्योरिटी का फुल इंतजाम किया गया है। जो लोग भी छुट्टी जाते हैं अपने साथ में सिविल आईडी जरूर लेके जाएं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, major general Al Jobi 2000 security personnel and 300 patrol on duty during national celebration. पूरे कुवैत के अंदर दोस्तों फुल सिक्योरिटी का इंतजाम किया गया है। एडवांस टेक्निकल वाला जो कैमरा होता है उनके साथ मॉनिटर किया जाता है, चाहे वो ड्राइविंग लाइन में हो या फिर जो लोग सिटी वगैरह में जाते हैं, कहीं पे भी किसी को भी अगर वायलेशंस करते हुए पकड़ा जाए तो उनके साथ सख्त कार्रवाई किया जाएगा। इसीलिए दोस्तों जो लोग भी छुट्टी जाते हैं अपना ध्यान रखें। कुवैत से सभी अपडेट देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों कुवैत से अगली अपडेट।